नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप FamPay card को पुश करके कैसे रख सकते हैं, यानी कि टेम्पररी इसको आप ऑफ कैसे कर सकते हैं फैमपे ऐप से। सो देखिए दोस्तों, आप लोगों को कुछ दिनों के लिए आपके कार्ड को यूज नहीं करना है या फिर कोई दूसरी वजह है जिसकी वजह से आप इसको टेम्पररी ऑफ करके रखना चाहते हो, तो दोस्तों यहाँ पर आप कैसे कर सकते हो इसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों हम टेम्पररी इसको ऑफ करके रखेंगे तो यह दोस्तों कार्ड से, मतलब इस कार्ड से पेमेंट ही नहीं होगा, ठीक है। तो आपका जो है दोस्तों पैसा कटने का चांस नहीं रहेगा, मतलब कोई भी आपका कार्ड यहाँ पर ले लेता है या फिर आपका फ़ोन ले लेता है तो दोस्तों आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो चलिए दोस्तों ये आपको कैसे करना है, इस फीचर का इस्तेमाल कैसे करना है। तो ये फीचर इस्तेमाल करने के लिए दोस्तों आप लोगों को सबसे पहले फैमपे ऐप को ओपन करना है, फिर नीचे स्वाइप करना है। फिर दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर ऊपर सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो सेटिंग पर हम क्लिक कर देंगे। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें फर्स्ट नंबर पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा पुश your FamPay card, इस पे हम क्लिक करेंगे। इसके बाद यस कर देंगे। अब देखिए दोस्तों आपको ब्लैक स्क्रीन दिखाई दे रही होगी क्योंकि यहाँ पर मुझे लॉक वेरीफाई करने के लिए कहा जा रहा है, तो मैं यहाँ पर लॉक वेरीफाई करूँगा। सो चलिए लॉक वेरीफाई हमने कर दिया है और दोस्तों हमारा जो कार्ड है वो दोस्तों यहाँ पर पुश हो चुका है, यानी कि दोस्तों ये कार्ड हमारा टेम्पररी ऑफ हो चुका है। तो कार्ड को फिर से आपको चालू करने के लिए क्या करना होगा, फैमपे ऐप को ओपन करना होगा, फिर नीचे स्वाइप करना होगा और उसके बाद में यहाँ पर आपको रिज्यूम your card पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यस करना है और फिर से यहाँ पर आपको ब्लैक स्क्रीन दिखाई दे रही होगी क्योंकि यहाँ पर मुझे लॉक वेरीफाई करने के लिए कहा जा रहा है, मतलब लॉक वेरीफाई करने के लिए मुझे कह रहा है, तो मैं लॉक वेरीफाई करूँगा। सो यहाँ पर कार्ड चालू हो जाएगा, ठीक है। देख सकते हो कार्ड चालू हो चुका है। इसके साथ ही दोस्तों हम ऊपर सेटिंग पे क्लिक करेंगे। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें ट्रांजैक्शन सेटिंग देखने को मिल जाएगी। सो यहाँ पर दोस्तों हम क्लिक करेंगे तो आप ऑनलाइन शॉपिंग करने के लिए ये कार्ड यूज करता करना चाहते हो कि नहीं चाहते हो, तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। अगर आपको इसको ऑनलाइन यूज़ नहीं करना है, कार्ड को ऑफलाइन ही यूज़ करना है, तो आप इसको बटन को दोस्तों ऑफ कर देंगे। तो ये सेटिंग दोस्तों आपके काम आ सकती है अगर आप ऑनलाइन यूज नहीं करते हो आपके कार्ड को तो, ठीक है, तभी आप इस बटन को ऑफ करना। और अगर आप ऑनलाइन कार्ड को यूज करते हो तो आप इसको ऑफ मत करना इस बटन को, ठीक है। साथ ही दोस्तों आप लिमिट भी सेट कर सकते हो, यहाँ पर आपको सेट लिमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ओके दोस्तों, तो मैंने आपको बता दिया कि टेम्पररी हम कैसे ऑफ कर सकते हैं FamPay card को। तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए दोस्तों, आपको कुछ हेल्प मिली वीडियो से, कुछ जानकारी मिली तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो मिलेंगे दोस्तों हम लोग अगले एक नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.